10 different letters of an alphabet are given words with five letters are formed from these given letters then the number of words which have at least one letter repeated is तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमें कितने letters का वर्ड बनाना है 5 का तो 1, 2, 3, 4 and 5 तो यह हमारे पास में 5 letters का वर्ड होगा तो अब हमारे पास में total हम कितने words बना सकते हैं सबसे पहले question यह आता है तो अगर मैं देखूँगा 10 different letters है है न तो 10 different और alphabet है ठीक है तो हमें यह भी issue नहीं है कि वो zero वाला problem भी नहीं कि first position पर zero आता है तो वो count नहीं करेंगे तो पहली place पर कितने हमारे alphabet आ सकते हैं 10 और अगर repetition होगा तो हर एक पर कितने कितने possible हो जाएंगे 10 ठीक है letter repeated तो one see कितने types के words होगे एक ऐसा होगा जिसमें कोई भी letter repeated नहीं होगा ऐसे भी क्या होते है five words होगे इसमें एक letter repeated होगा हो सकता है two letter repeated हो हो सकता है three letter repeated हो हो सकता है four letter repeated हो और फिर हो सकता है five letters से repeated हो बट हमें क्या बताने है हमें वो बताने है at least one letter तो at least one letter में कहता है 1, 2, 3, 4, 5 यह सारे case possible हो सकते है at least लगा हुआ है क्योंकि आगे तो हमें यह बता है कि इन सब का sum क्या है अगर मैं red region और यह आगे का cross region नहीं सब को sum करूआ to sum किसी come equal है 10 to power 5 के equal है क्योंकि total letters तो इतनी है तो red region के लिए में क्या कर सकता हूँ तो मैं यह क्या बोलते है red region को अगर मैं बोलता हूँ let's see क्या है at list one letter can you repeat it at least at least one letter repeat कर रहा है at least one letter repeat अगर at least one letter repeat कर रहा हुआ तो इसमें क्या ब injustice तो it is equal to total में से क्या करूँगा मैं total जो हमारे letters है उन में से no letter repeat वाले case minus कर दूँगा जब कोई भी letter repeat नहीं कर रहा होगा तो फिर उसके अलावा क्या बोलते हैं जितने भी cases होगे उन में at least कोई नो कोई repeat कर रहा होगा तो अब total किता है हमारे पास में total है 10 रिष्ट पावर 5 अब no letter repeat के लिए तो पहले तो सारे के सारे जो words होगे वो different होगे letters जोंगे different होगे तो हमारे पास में 10 टाइप के क्या है alphabet से तो 10 में से कोई से भी 5 चूज कर लिए तो 10C5 अभी different है 5 के 5 और इन्हें हम rearrange किते भी इसमें कर सकते हैं 5 factorial तो इचाल आगा 10 रिष्ट पावर 5 को मैं क्यालिक सराओ it is equal to 100000- tanC5 को मैं लिए तो 10 factorial अपन 5 factorial अपन 5 factorial इंटु 5 factorial तो एक 5 factorial से 1.5 factorial कुछ देगर बचे गया 10 factorial अपन 5 factorial तो 10 factorial को मैं क्या बित नाइन इंटु 8 इंटु 7 इंटु 6 इंटु 5 factorial और अपन 2 इनामेटर में इंटू 5 factorial और एक multiplication में बाहर वाला 5 factorial तो यह दोनों तो आपस में cut down हो गए है इस 5 factorial से 5 factorial cut down अब इसका multiplication हम दिखते हैं क्या आता है तो see 9 into 8 केता होता है 72 72 into 42 72 into 42 हम क्या क्या कर लेते हैं तो 72 into 42 is what 72 into 2 is 144 and 72 into 4 is 288 so this is 4 this is 2 this is again 0 and this is 1 this is 3 0 2 4 and a mr. 107 multiply क्या तो क्या जगा 30 30240 तो पुरी वाल्यू जगी 1 क्या लिखा होगा इंडिरिक लिखेंगा तो यह लिखा होगा 1,00,00-30,240 which is equal to what which is equal to 69,760 तो हमारी value अगई कितने letters possible है 69,760 तो कारट answer for this question is option 1